आज हम सीखेंगे द्विदंड आलेख। पिछले वीडियो में हमने सीखा दंड आलेख क्या है। अब चलिए द्विदंड आलेख यानी Double Bar Graph को समझें। यहाँ हमें विभिन्न नगरों से आने वाले कुल छात्रों की संख्या तथा लड़कियों की संख्या दी गई है। चलिए हम इन्हीं आंकड़ों को एक अलग प्रकार से दर्शाते हैं। यदि हम इन आंकड़ों के लिए भिन्न आलेख खींचेंगे तो हमें सूचनाएँ जैसे किस नगर से सबसे अधिक लड़कियाँ आई हैं प्राप्त हो सकती है। परंतु यदि हमें संयुक्त जानकारी प्राप्त करनी हो, जैसे कौन से नगर से आने वाले छात्रों में सभी लड़कियाँ हैं, तो यह हम कैसे ज्ञात करेंगे? सोचिए सोचिए। अलग-अलग दंड आलेख से हम संयुक्त जानकारी नहीं प्राप्त कर सकते। यहाँ छात्रों की संख्या और लड़कियों की संख्या एक दूसरे से संबंधित आंकड़े हैं। ऐसी स्थिति में यदि हम दोनों प्रकार के आंकड़ों को एक साथ चित्रीय रूप में निरूपित करते हैं तो यह हमें आंकड़ों को समझने में अधिक सुविधाजनक होगा। यह सुविधा हमें द्विदंड आलेख प्रदान करता है। द्विदंड आलेख खींचना दंड आलेख खींचने के समान ही है। सबसे पहले हम x अक्ष और y अक्ष खींचेंगे। अब हम x अक्ष पर विभिन्न श्रेणियां यानी कैटेगरीज दर्शाएँगे, जैसे यह नगरों के नाम। Y अक्ष पर हम छात्रों की संख्या दर्शाएँगे। संख्यात्मक आंकड़ों को सही रूप से निरूपित करने के लिए हम एक सुविधाजनक पैमाना लेंगे। यहाँ हम एक इकाई बराबर नौ छात्र यह पैमाना ले सकते हैं, क्योंकि सभी संख्याएँ नौ की गुणज है, इसलिए हम y अक्ष पर शून्य, नौ, अठारह इत्यादि संख्याएँ दर्शाएँगे। यह अधिकतम मान चौवन है, लेकिन हमारी सुविधा के लिए हमने y अक्ष पर तिरसठ तक संख्याएँ ली हैं। अब हम दंड खींचेंगे। हम नगर एक से आने वाले छात्रों की संख्या और लड़कियों की संख्या दंडों के युग्म से निरूपित करेंगे, जिसमें एक दंड छात्रों की संख्या निरूपित करेगा तथा दूसरा दंड लड़कियों की संख्या निरूपित करेगा। इसी तरह हम सभी नगरों से आने वाले छात्रों की संख्या एवं लड़कियों की संख्या चित्रीय रूप में दर्शाएँगे। ध्यान रहे, हम प्रत्येक दंड की चौड़ाई समान रखेंगे तथा भिन्न नगरों के लिए बनाए गए दंडों के युग्मों के बीच समान दूरी रखेंगे। इससे हमें एक द्विदंड आलेख प्राप्त होगा। आप द्विदंड आलेख क्षैतिज।
एवं ऊर्ध्वाधर रूप में भी खींच सकते हैं। इस द्विदंड आलेख से आप विभिन्न सूचनाएँ प्राप्त कर सकते हैं, जैसे नगर तीन और नगर चार से स्कूल आने वाली लड़कियों की संख्या बराबर है। इसी तरह हम संयुक्त जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं, जैसे नगर चार से स्कूल आने वाले छात्रों की संख्या और लड़कियों की संख्या बराबर है। आप इसी प्रकार की और जानकारी प्राप्त करने का स्वयं प्रयास कीजिए। इस तरह से द्विदंड आलेख की सहायता से हम दो विभिन्न प्रकार के एक दूसरे से संबंधित आंकड़ों की तुलना कर सकते हैं तथा विभिन्न प्रकार की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आज हमने सीखा द्विदंड आलेख। अगले वीडियो में दंड आलेख और द्विदंड आलेख से जुड़े कुछ दिलचस्प उदाहरण देखेंगे।